हेलो एन विल्कम दूस्तों स्वागत है आपका एक यार ग्रोजी जैनल पर दोस्तों को लो के फुल कोर्स की इस वीडियो में आज हम टूल बॉक्स में नेक्स्ट आप्शन सीखेंगे नेक्स्ट टूल सीखेंगे यहां से यह क्रॉप नाइफ वर्चुल सेग्में डिलेट इ कमने फटो यहां पर फोट ऊटे बगब करने कीवाद किरो निकालने के लिए हम यहां पर कंट्रल आई प्रेस करेंगे किवीड से यहां से कोई बी एक फोटो चुन ली लेते हैं सब्सप्रों मैं ने यहां पर यह फोटो लेग लिया यहां से इस तरह से import पर click किया और यहां पर इस तरह से click mouse के click को press करके drag कर लिया तो यह हमार पर photo यहां पर आ गया है यहां पिर मालूँ हमार पर यह shape है इस तरह से तो किसी भी option पर हम चला सकते हैं यहां पर object को भी चला सकते हैं और image पर भी चला सकते हैं इस tool को तो यहां से हमने simple crop tool को लिया और देखिए जितना भी photo हमें यहां पर चाहिए suppose को हमें यहां पर इतना photo requirement है बाकी हमें photo नहीं चाहिए तो जितना photo हमें यहां पर चाहिए उतना हमने selection किया यहां पर और उसके बाद photo के बीच में जो selection हमने किया उसके बीच में कहीं पर भी double click कर देंगे mouse चाहे तो इस तरह से देखिए हमने जितना भी crop किया है वह हमारे पास photo आ जाएगा फ्याल में उसको वापस कर रहा हूँ ctrl z से इसी तरह हम save पर भी चला सकते हैं हमने save selection की हुई है और crop tool लिया और जितना भी हमें crop करना है उतना हमने selection किया और double click कर दिया यहां से इस तरह से ठीक है तो इस तरह से हम अपने किसी भी save को या फिर image को crop कर सकते हैं crop tool से next option है पर knife tool लिया है इसी तरह हम knife tool भी किसी भी save या फिर इक पर image पर use कर सकते हैं simply हमने अपनी image को selection किया होना चाहिए और यहां से knife tool लिया और जितना भी हमें cut करना है उतना इस तरह से हम drag कर देंगे तो देखिए हमारी जो pick है image हो cut हो चुकी है pick tool लेंगे एक बार selection इसके हटा देंग बाहर क्लिक करके और श्याद देखिए फोटो मेंने अलग कर जिया तो इस तरह हम किसी भी अपने पिक को फोटो को cut कर सकते हैं इसी तरह है शेप को भी हम cut कर सकते हैं यह देखिए हम किसी भी object को suppose को हमने आपर कोई भी एक save बनाई हूँ है इस तरह से और virtual segment delete tool से अपनी save को जैसे हम select करता है देखिए वो delete हो जाती है इस तरह से बड़ इसको और अच्छा से समझने के लिए हम यहाँ पर एक design create कर लेता है suppose को हमने यहाँ पर कोई एक मैंने एक circle बनाया और इस circle को मैंने copy किया mouse के click को press करके इस तरह से ड्रैक किया और साथी mouse का right click कर दिया इस तरह से तो यह duplicate बन गया इसका अब देखिए friends का काम क्या है अब suppose को मुझे यह बीच की जो line है वो यहाँ से हटानी है और यह बीच की line जो हटानी हो जाए तो simple हम यहाँ पर आएंगे virtual segment delete लेंगे और इस line पर click करेंगे देखिए बीच की line बिल्कुल यहाँ से gap इसी तरह से यह देखिए तो इस तरह से हम किसी भी line को raise कर सकते हैं एक बार फिर से हम एक save बनाएंगे मैंने एक save बनाए इस तरह से और मैंने आप अब एक बार मौस से क्लिक किया और इसको यहां से rotate किया हलका सा और right click कर दिया साथ में तो यह duplicate बन गया और इस duplicate को repeat करने के लिए हम control और press करेंगे keyboard से इस तरह से अब देखिए दोस्तों यहां से हमने virtual segment delete option लिया है और यहां पर देखिए इस तरह से हम बीच मेंसे जो भी line erase करना चाहें इस तरह से erase कर सकते हैं यह देखिए यह एक simple पूरा पूरा तो यह काम है हमारे virtual segment delete का next अगला option में मिल जाता है eraser तो eraser का point अभी यहां पर बहुत छोटा आयो है तो इसको थोड़ा साम बढ़ा कर लेते हैं यहां से तो मैंने यहां पर कर जिया 10 mm एंटर की keyboard से आए यहां देखिए eraser से हम इस तरह से erase कर पंगी बट धयान रहा से हम वही object erase कर सकते ने जो आवी सलैक्ट किया यह देखिए इस तरह से जो भी object हमारा selected हो इप वही हम ंइरेप कर सकते ना कि इस तरह से मैंने कोई एक बना रखा और इसको सेलेक्षिन कर रखा तो एरीजर से हम इसको इसको एजिली एरीज कर सकते हैं इस तरह से कि किралर एक कि नेक्स्ट्ज काम जाता है मिआशना पर हेंट टूल है उसले जीन टूल एक हैशन सब्सक्राइब तो इस तरह से हम Z प्रैस करके शॉट कट की से ले सकते हैं या फिर हम जो F2 प्रैस करके कीबोर्ट से जूम करते हैं वह भी हम यहां पर कर सकते हैं जूम आउट करना तो यहां पर क्लिक कर सकते हैं यहां पर कीबोड से एफ 3 कर सकते हैं नॉर्मल करना तो एक बार में शिफ्ट एफ 4 कर सकते हैं कि और फ्रेंड यहां पर जो नेक्स्ट जो अप्शन है वह है मारा हैं टूल यहां पर लिखा हुआ है पैन इसे हम हैंड तूल कुछ बोल सकते हैं तो ispris करके हम ले सकते हैं हम को डूकि फीडिवीओ में आपको अप्शन बताया था तो कीवोत कर से तब क honest करता है इस तरसीं को मोव कर सकते हैं आगे तो फेर्ट आज आज डिफ वीडियो में इतना ही में हम यहां से ये सभी एयोप्षेν सीखेंगे तो दोस्तोतों दोस्तों वीडियो मेंब आपको कुछ. कुछी समझ में नहीं आता तो प्रीज कमेंट जरूर करें और वीडियो को लाइक करें शेयर करें अब वीडियो को अच्छी लगती है तो और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें को और के फुल को को कम्लीट करने के लिए